आखिर RJD विधायक पर कार्रवाई करने से क्यों डरते हैं Lalu यादव? दरअसल आपको बता दें कि Sudhakar Singh जब से मंत्री बने तब से लगातार nitish kumar पर हमला करते रहे, नीतियों को फेल बताते रहे, भ्रष्टाचार की सरकार बताते रहे, गुंडों की सरकार बताते रहे। इस बीच उनका मंत्रालय से छुट्टी हो जाता है। मंत्रालय से छुट्टी होने के बाद और ज़्यादा हमलावर हो जाते हैं। RJD की तरफ से साफ-साफ कहा जाता है कि उन पे कार्रवाई होगी, शोकॉज नोटिस जारी किया जाता है, लेकिन जवाब मिलने के बाद भी कार्रवाई नहीं होती है। तो सवाल उठता है कि आखिर क्यों, ये कब तक चलते रहेगा? क्या महागठबंधन में सब कुछ ठीक चल रहा है? क्योंकि याद कीजिए, चिराग पासवान एक बड़े फैक्टर थे। bjp के तमाम जो नेता थे जो सरकार में रहते हुए nitish kumar पर टिप्पणी किया करते थे, उन तमाम मसलों के कारण जो है वो महागठबंधन की सरकार बनी थी। एनडीए की सरकार खत्म हो गई और महागठबंधन की सरकार बनी। nitish kumar ने खुलकर यह कहा था कि कुछ भी बयानबाजी करते रहता था, चिराग फैक्टर था। इन तमाम मसलों को लेकर कहीं ना कहीं एक बार फिर से महागठबंधन में वो परिस्थिति बनती हुई दिख रही है nitish kumar के साथ। राजनीतिक जानकारों की माने तो उनका मानना है कि Lalu प्रसाद यादव के इशारे पर RJD के एक बड़ा तबका जो है वो nitish kumar का विरोध कर रहा है। एक बार फिर से Sudhakar Singh ने कहा है कि nitish kumar भ्रष्टाचारों की सरकार चलाते हैं, गुंडों की सरकार चलाते हैं, अधिकारियों की मनमानी वाली सरकार चलाते हैं। ऐसे लोग जो कमरे के पीछे से राजनीति में आते हैं, इन पर प्रतिबंध लगनी चाहिए। लगातार ये सिलसिला हमला का जारी है, लेकिन RJD अब पूरी तरह से मौन है। RJD जो शोकॉज नोटिस जारी की और कहा कि कहा गया कि जवाब आने तक इंतजार किया जा रहा है, जैसे ही Sudhakar Singh का जवाब आएगा उसके बाद कार्रवाई की जाएगी। लेकिन जवाब तो आज से पंद्रह दिन पहले मिल गया, कार्रवाई अब तक नहीं हुई है। मुख्यमंत्री nitish kumar से जब सवाल किया गया कि एक बार फिर से Sudhakar Singh ने हमला बोला है, तो nitish kumar ने कहा कि इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है, किसी को कुछ मालूम ही नहीं है। बगल में tejashwi yadav खड़े थे, मुस्कुरा रहे थे, लेकिन कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है। RJD में एक बड़ा तबका कुछ ऐसा बयानबाजी गाहे बगाहे करते रहते हैं जिससे RJD और jdu के बीच जो है खटपटे हो जाती है। चाहे वो दस प्रतिशत वाले दलाल वाला बयान हो, राम रामायण महाभारत रामचरितमानस पे बयान हो, या फिर कुछ ऐसा बयान RJD की तरफ से दिया जाता है जिसका विरोध जनता दल यू खुलकर करती है। लेकिन इन सब के बावजूद भी महागठबंधन में सब कुछ ठीक होने की बात कही जाती है, लेकिन सब कुछ ठीक नहीं दिख रहा है। Lalu प्रसाद यादव भारत लौट आए हैं, दिल्ली में हैं और कयास ये लगाए जा रहे हैं कि Lalu प्रसाद यादव जल्द ही पटना आएंगे, चीज़ों को ठीक करेंगे। लेकिन लगातार RJD के नेताओं की तरफ से nitish kumar पर अनर्गल टिप्पणी, सरकार पूरी तरह से हर मोर्चे पर फेल है, तमाम बातों का आरोप लगाया जा रहा है। Sudhakar Singh शुरू से लेकर अब तक चूंकि उन पर शोकॉज नोटिस जारी किया गया, जवाब में भी उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है जिससे पार्टी के संविधान का उल्लंघन हुआ हो, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला जिससे पार्टी इत्तेफाक नहीं रखती हो। यानी कि Sudhakar Singh भी इशारे इशारे में कह रहे हैं कि हम वही बोल रहे हैं जो ऊपर से आला कमान का फरमान है। राजनीतिक जानकार भी इन बातों को दोहरा रहे हैं, कह रहे हैं कि Lalu प्रसाद यादव के इशारे पर RJD का एक बड़ा तबका जो है वो कुछ ऐसा बयानबाजी करते रहते हैं जो nitish kumar के लिए मुनासिब नहीं होता है। nitish kumar उसे ठीक नहीं मानते हैं, क्योंकि nitish kumar किसी खास, किसी जाति, किसी धर्म की राजनीति नहीं करते, वो सबको एक साथ लेकर चलने की बात करते हैं। उनके पार्टी में भी कोई इस तरह की टिप्पणी देता है तो वो कतई बर्दाश्त नहीं होता है, तुरंत उनसे जवाब मांगा जाता है। RJD लगातार इस तरह के बयान देती रही है और RJD के विधायक Sudhakar Singh पर कार्रवाई तो छोड़ दीजिए, अब कोई कुछ बोलने को भी तैयार नहीं है।